नमस्कार दोस्तों सवागेता आप सभी का आपके अपने चैनल केरेर पॉइंट यूटूब चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हमें लेकर आए विज्ञान के टो 50 क्यूशन जो आपके आने वाले एक्जाम को कंप्लीट करने में आपकी मद्द करेंगे तो दोस्तों अगर आप लोग की यहां पर पहली बार आएं तो चैनल को फटावर सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली परतेक वीडियो का नोटिकेशन आपको मिलता रहे पहरे दिस तो आपको यह वीडियो डेली सुबह 9 बज़े दी जाती है तो प्ली जनजाती का सम्द्द रहे दिए मिली कि अत्व मैं से किस राजे से तो दूसम पर ऑफ्शिन ए के ai केraw moon राजे से ऑपिछन ए केर लाज everywhere आपका राई पर सी मिलतको नगर के नाव से किस सहर को जाना जाते इलेक्टोनिक नगर के नाम से, किस सहर को जाना जाता है? तो धन्च लाएरन फोगा है आपन्ड, option C, बैंगलूर शहर को, इलेक्टोनिक नगर के नाम से, जाना जाता है, या रखेंगे, next question, पूरव का पेरिश, किस सहर को कहा जाते हैं? किसको का जाते हैं जैपपूर को पूराव का पेरिश भी का जाते हैं या रखेंगे और इसको पिंक सीटी के नाम से भी जाना जाते हैं अगला क्यूशन निमन में से कौन सा परियावन के घटक के अंतरगत आता है परियावन के घटक के अंतरगत आता है देखी दोस्तों कौन याडियवी घटक एजैवी घटक सभी के अपर्यावन के घटक है तो Option D उपरे योग सभी आपका राय थान्स होगा Next है कि नेमनुम से कौन पर्यावन के एजैवी के घटक के अंत्र का धाता है पर्यावन का एजैवी के घटक के दखिये कून है तो Top सब्सक्राइब का परियोग सबसे पहले किसी ने किया किसी ने किया तो दोस्तो अर्णेस ठेक कलने किया option A आपका अर्णेस ठेक कले यहां पर राइट अनसर होगा next नेकिका निमनों से किसी ने सबसे पहले पास्तिकी तंतर सब्सक्राइब का परियोग किया था पासिर की तंतर के उस गठक का जो अपना भोजन स्वेम उत्वपादित करते हैं, उसे क्या कहते हैं, जो अपना भोजन स्वेम उत्वपादित करते हैं, उसको क्या कहते हैं, तो दोस्तों क्या कहते हैं, उत्वपादक वर कहते हैं, option C आपका राइट रन सुगए आपर, सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक और सेर करेंगे अपने सभी दोस्तों के साथ नेक्स्ट क्यूशन आपके लिए वैसे जीव जो मर्त जीवों के अफसेसों से अपना जीवा न्याबपन करते हैं इनमें मुख्यत रूप से जीवानू कवक आ दियाते हैं किस वरक के अंतरगत रखे जाते हैं तो दोस्तों देखेगा राइट रूप से अपर ऑप्शन भी अप घटक के वरक के अंतरगत रूप्शन भी अप घटक आपका राइट रूप से होगा नेक्स देखेगे वे परदुर्सक पदार्थ जो लंबे समय तक परियावन में बने रहते हैं तस उक्षम जी वो दोवारा अप घट इतनी तो वो क्या कहलते हैं क्या कहलते हैं दोस्तों तो दोस्तों राइट रूप से आपका निमनी करने पदार्थ और निमनी करने पदार्थ कहलते हैं या दखेंगे ओप्शन सी आपका राइट रूप से होगा नेस्ट देखी नीमनों से कौनसा वाईू पर्दूशन का लक्षन है? वाईू पर्दूशन का लक्षन है तो कौनसा है? साउट सन्तन्तर की ब्मारी D음 chant ये सभी कहा है? वायू पर्दूशन के लक्षन है option D. आपका उपरोग सम्याँ पर राइट अंसर होगा, नेक्स देकी, जल में किस परदूशन की उपष्थी से मीना माता की बिमारी होती है, जल में किस परदूशन की उपष्थी से मीना माता की बिमारी होती है, तो दोस्तों, राइट अंसर होगा, पर ओप्शन से ही, पारा, पारा की उपष्थी से मीना माता की बिमारी होती है, आ रखेंगे, नेक्स देखीगा, जल में, कैडमियम की अधिकता से, कौन सी बिमारी होती है, जल में, कैडमियम की अधिकता से, कौन सी बिमारी होती है, तो दोस्तों, इटाई, इटाई, कैडमियम की अधिकता से, इटाई, इटाई इटाई बिमारी होती ह option A, आपका right answer और next दीगहा, gel में किस परदोषक की उपस्थिति की खाने, blue baby syndrome नाउग्च बिमारी होती है, किस की उपस्थिति कारने, तो दोसू, nitrade, Patrol में nitrate की उपस्थिति की कारने, blue baby syndrome बिमारी होती है रहती है, option D, आपका नाइट्रिट यहाँ पर राइट अन्स होगा. नेक्स दिकिगा. निमन उसे कौन सा यी कच्रा परदूर्शन का लक्सन है? कौन सा यी कच्रा परदूर्शन का परभाव हो है? तो दुस्टों कौन सा है? जल का जहरी लवना, मरीदा का बंजर होना, और ख़द्य स्रंखला परभावी तो होना. सभी के हैं, यी कच्रा परदूर्शन का परभाव हो है. उप्शन D, उप्रोक्ष भी आपका राइट अन्स होगा. नेक्स दिकिगा. ओजोन दिवस कब मनाया जाते है? ओजोन दिवस कब मनाया जाते है? तो दौस्तो 16 सिथमबर को Option B आपका राय टर्लज्व, पर 16 सिथमबर को हर साल ओचोन दीवस के रूप में मनाय जैते हैं next आपकेगा नीमने से कोज सा धावनी पर्दोशनका हनिकारक परभाव है दावनी पर्दोशनका हनिकारक परभाव कोज सा है देखिए दोस्तो, उच रख्चाप, माईग्रेन, अनिद्रा, सभी क्या हैं, दाउनी परदूशन के हानिकारक परभा होएं, तो option D, आपका उप्रोग स्मियाँ पर राइट रंसर होगा, next देखिएगा, परदूशन के कान से, संपून वातावन, परियावन का ताप बढ़न क्या कहलाता दुश्तो, गलोबल वार्मिंग कहलाता याद रखिएगे, option A, गलोबल वार्मिंग आपका राइट रंसर होगा, next देखिएगा, वातावन में कार्बन डाक्षेड की वरिदी, निमन कार्णों से किसके कार्ण होती, तो दुश्तो राइट रंसर होगा, जिवा इनों की ज्यादा इस्तिमाल से वहनों की कटाई और वाहनों की संख्या में वरिदी, सभी कहें, वातावन में कार्बन डाक्षेड, C, O, 2 की अधिकता के कार्ण है, तो option C, आपका 1, 2, 3, तीनों आपके राइट रंसर होगा, next देखिएगा, निमन में से कौन सी गैस हरित ग गरह परबाव में साहिक है, तो दोस्तों, जलवास, मीथेन, ओजोन, सभी कहें हरित गरह परबाव में साहिक गैस है, तो option D, आपका सभी आपर राइट अंसर होगा, next देखिए, आमलिय वर्षा में जल का पी एच मान कितना होते है, बताएंगे आप लोग, आमलिय वर्षा में जल का पी एच मान कितना होते है, कितना होते है, साथ से कम होते है, अमलिय वर्षा में, जल का पी एच मान साथ से कम होते है, option B, आपका राइट अंसर होगा है, नेक्स देखिए, किस गैस का योगदान अमलिय वर्षा में, किस गैस का योगदान अमलिय वर्षा में, किस कर दोस्तो यह सुरे की प्राभर भैंगनों को प्रावर्थिकरती है वोक्रय प्रावर जई रिटी यह आप लोग गर देगे तो वायूमिद्स किस परत में ओजोन से पाइन ज dau ़र आधराम समता हमन्हाच मंदल में और समताम मंदल में और Гर्ण पाईजते यह आप लोगिया दखेंगे नेक्स स्वेंगे राइट अंसर होगा नेक्स सब्सक्राइव की वाकॆरवलaturavisor पारेफी पर प्रावेंगन किनों को आने से रोकती है, वायू की कौन सी सत है जो परती पर प्राव एंगने किनों को आने से रोकती है, कौन सी सत है, तो दोस्तो राय तंसर है, पर ओप्शन B, ओजोन सत है, ओजोन सत है, जो प्राव एंगने किनों को आने से रोकती है, या रखेंगे, ओप्शन B, आपका सही आंस में इसकी स्थापना कब की गई तो 1963 में तिरुवंत्पुरम में विक्रम शारबाइस स्पेस सेंटर की स्थापना की गई 1963 में नेक्स देखी कवकों का अध्यन क्या कहलते हैं कवकों का अध्यन क्या कहलते हैं तो दोसो माइकोलोजी उफ्षन ए माइकोलोजी आपका राइत अंसर होगा नेक्स देकी का सिकों का अध्यन क्या कहलते हैं दोसो चले देखी निवमिस्मेटिक ओप्षन दी आपका निवमिस्मेटिक यहांपर राइत अंसर होगा नेक्स नेक्ष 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 राइट अंस होगा, नेक्स दिकी, आधुनिक वर्गिकन का पिता किसे कहा जते हैं, किसे कहा जते हैं, तो दोस्तों राइट अंस होगा आपर लीनियस को, उप्शन D, आपका लीनियस यहाँ पर राइट अंस होगा, नेक्स दिकी, कोशिका का अध्यन क्या कहलते हैं, क्या कहल क्या खता है साइटलर जी क्या सएट्षंसर का चिया उप्शन सी। सेटलर जी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्क्रेश इनक्सिर contributes to habi ka कोशी का सिध्धांत का परफीपाधन किसी ने किया अ किस・ नीक ने किया। किसने किया। सेवालों का अध्यान क्या कहलाते हैं? क्या कहते हैं? फाइकोलोजी. Option A. फाइकोलोजी आपका राइत अंसर होगा. Next दीकी. नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहा पश्ती थे? नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहा पश्ती थे? कापरें पूने में. Option B. पूने आपका राइत अंसर होगा. Next दीकी. मलेरिया रीशर्च सेंटर कहा पढ़ा है. मलेरिया रीशर्च सेंटर कहा पढ़ा है. तो दोस्तों दिल्ली में. Option B. दिल्ली आपका राइत अंसर होगा. Next दीकी. अंगूरों का उतुपादने किसे समझते लाइक और शेर जूरू करी गाता थे लाइक और शेर जूरू करे अंगूरों का उतुपादन समझते किसे तो वीति कल्चर से Option D, VT culture आपका right answer होगा Next नेत्रों का चिकित्सक क्या कहलते हैं नेत्रों का चिकित्सक क्या कहलते हैं तो दोस्तो right answer होगा आप पर है Option B, Optal Mooladist Option B, आपका सही answer होगा है Next है Veterinary Research Institute कहाँ पर सिते हैं Veterinary Research Institute कहाँ पर है तो कहाँ पर हैं इस जत्नगर में Option C, इस जत्नगर आपका right answer होगा है Next Question किस विज्ज्भान में पक्षियों से समझत अध्यान किया जाते हैं किस विज्ज्भान में पक्षियों से समझत अध्यान किया जाते हैं तो दोस्तो, Ornithology में Option B, आपका Ornithologyहाबर right answer होगा Next Question प्लाजमा अनुषंधान सिंस्तान कहा शतीत थे प्लाजमा अनुषंधान का पर है तोsan तो तोझ का पर है गांधी नगर में है औप्शन डी आपका स्यौगा गांधी नगर दोस्थो ये गुजरात राजे की राज्दानी आप लोग रहा रखें गे नेक्स देकी का राश्ट्री ये डेरी अनुसंदान सिल्स्तान का आपर है राश्ट्री ये डेरी अनुसंदान सिल्स्तान का आपर है तो दोस्तों ये का आपर है करनाल में करनाल दोस्तों ये हरियाना राजिम है या लेकिन अगर हरियाना की जो राज़दनी है वो क्हाँ चंडीगड जो कि पंजाब की राज़न ही तो option A आपका करणाल यहाँ पर राइट अन्स क्हाँ चैन्द के लाते हैं वाइरस का अध्यन क्या कहलाते हैं आप वाइरोलोजी option A वाइरोलोजी आपका राइट अन्स चैन्द के आपर का पर हैं? तो दोस्तो राइट अन्सों गाया पर option A, Trambe में. या रखना B, A, R, C की full form. क्या होती है? Baba Atomic Research Center. हिंदी में क्या होगा? Baba Parmanu अन्न सुन्धान के हिंदे. जो की का पर है? Trambe में. Next लेखेगा? National Brain Research Center का पर है? National Brain Research Center का पर है? का पर है दोसो? राइट अन्सों गया पर? बिलकुल-बिलकुल दोसो. Option B, गूर्दगाओं में. गूर्दगाओं का नए नाम क्या रखा गया? गुरू ग्राम. या रखना है दोसो. नए नाम क्या है? गुरू ग्राम नाम है नया, और ये भी काँ पर हरियाना राज्य में दोस्तों यार रखना, ठीके काँ पर हरियाना राज्य में, तो option B आपका गुरू ग्राम यहाँ पर राईट रण सुरूगा, next जीवों में पाई जाने वाले रोगों का अध्यान क्या कहलाते है, जीवों से सम्मंदित विज्ञान की साखा क्या कहलती है कीटों से सम्मंदित विज्ञान की साखा क्या कहलती है तो देखी क्या कहलती है तो दोस्तो एंटोमोलोजी option a entomology आपका right answer पर next देखे और आज का last question जिव विज्ञान समद का परियोग सब से पहले किस ने किया तो दोस्तो किसने लैमार्क और ट्रेविनेस ने जी विज्ञान समद का परियोगे सब इसे पहले लैमार्क और ट्रेविनेस की द्वारा किया गया तो option b आपका सब्सक्राइब का तो दोस्तो यह session आज का यहीं पर complete होता है अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज वीडियो को like और share जूर करें और दोस्तो जो भी चैनल पर नहीं चैनल को subscribe करिए और comment करिके बताएं का दोस्तो आपको यह वीडियो कैसे लगी तो दोस्तो मि